हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों डायबिटीज के कुछ खास लक्षणों की। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आपके पैरों के द्वारा दिए गए कुछ ऐसे संकेत होते हैं जिससे आपको पता चलता है कि आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ गया है। तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा वीडियो ताकि आपको भी ये पता चले कि ऐसे कौन से लक्षण होते हैं पैरों के। और दोस्तों आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं, जिन लोगों को डायबिटीज होती है दोस्तों, उनका ब्लड शुगर लेवल सामान्य तौर पर बढ़ा हुआ रहता है, क्योंकि ऐसे लोगों में यानी जो लोग डायबिटीज के शिकार हैं उनमें पर्याप्त इंसुलिन बन नहीं पाता। इसीलिए दोस्तों डायबिटीज के मरीजों को अपना ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल करना बेहद आवश्यक बन जाता है, क्योंकि अगर ब्लड शुगर लेवल बढ़ा रहता है तो उससे स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएं घेर लेती हैं। दोस्तों आज हम इन्हीं की बात करने वाले हैं। आप समझिए दोस्तों कि अगर ब्लड शुगर लेवल लगातार बढ़ा रहता है तो इससे कहीं ना कहीं हार्ट स्ट्रोक का खतरा बन जाता है, आंखों की रोशनी कम हो सकती है और पैरों का अल्सर हो सकता है दोस्तों, फिर त्वचा से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं या फिर यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम कहीं ना कहीं ब्लड शुगर लेवल बढ़ने के कारण पैरों में होने वाली समस्याओं के बारे में बताएंगे और आपको बताएंगे कि अगर ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा हो जाता है तो हमारे पैरों में क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले लक्षण की, और ये है पैरों का सुन्न होना। जी हाँ दोस्तों, पैरों का सुन्न होना शरीर में ब्लड शुगर बढ़ने का सबसे सामान्य और पहला संकेत होता है। एक्सपर्ट्स की माने दोस्तों तो ब्लड शुगर लेवल बढ़ने से शरीर में ब्लड सर्कुलेशन प्रभावित होता है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो ब्लड है वो ठीक से फ्लो नहीं कर पाता ब्लड वेसल्स में, और इसी कारण पैर सुन्न हो जाते हैं और इसमें किसी भी प्रकार का दर्द या चुभन महसूस नहीं होती। तो ध्यान दीजिए। फिर दूसरा लक्षण है दोस्तों कि चोट सही होने में सामान्य से अधिक समय लगना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप डायबिटीज के मरीज हैं और आपको पैर में चोट लगी है जो सामान्य से अधिक समय ले रही है ठीक होने में, तो ये कहीं ना कहीं आपकी ब्लड शुगर बढ़ी होने का संकेत है। दोस्तों एक्सपर्ट्स का मानना है कि अगर आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है तो शरीर में बैक्टीरिया फैलने के कारण मरीजों में इन्फेक्शन होने के साथ ही पैरों में घाव भी होने लगते हैं, या फिर ऐसी भी स्थिति आती है कि किसी चोट लगने पर या फिर घाव होने पर सामान्य से अधिक समय लगे। तो अगर आपको भी ऐसा महसूस हो रहा है तो आप तुरंत अपना ब्लड शुगर टेस्ट कराइए। फिर बात करें अगले लक्षण की, तो ये है पैरों में सूजन आना। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो पैरों में सूजन आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि हो सकता है आपके किडनी में कोई समस्या हो, आपकी बॉडी में वाटर रिटेन कर गया हो, या फिर मौसम बदलने के कारण भी पैर सूज जाते हैं कभी-कभी, या फिर लंबे समय तक खड़े होने के कारण भी पैर सूज जाते हैं दोस्तों।
लेकिन अगर आपको डायबिटीज है तो फिर पैरों की सूजन निश्चित रूप से चिंता की बात है, आपको तुरंत अपना ब्लड शुगर टेस्ट कराना चाहिए। दोस्तों, आप समझिए कि अगर आपके पैरों में सूजन है और आपका ब्लड शुगर नॉर्मल आया है तो भी आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उससे सलाह लेनी चाहिए और उसको पूरी बात बतानी चाहिए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें।